देखो क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है तैंतीस नंबर, सिद्ध कीजिए कि tan इनवर्स एक प्लस में tan इनवर्स एक बटा दो प्लस में tan इनवर्स एक बटा तीन बराबर पाई हो पाई बाई टू। ये आपको सिद्ध करना है, यानी इतना आपको सॉल्व करना है और इतना आपको आंसर लाना है, यानी आपको इसमें सिद्ध करना है। ठीक, तो ये होता है लेफ्ट हैंड साइड, ये होता है राइट हैंड साइड। तो चलिए सबसे पहले हम लोग लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व कर लेंगे, फिर उसके बाद राइट हैंड साइड आ जाएगा। देखो इसके जो पहले वाले सवाल हैं, ये सब जो सवाल हैं, अगर आपने इन सब सवालों वाला वीडियो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां जाकर आप देख लीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो hey guys, this is Anshu and you are watching topic knowledge. तो देखो यहाँ पर आप क्या होगा, यहाँ पर ये आपका हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड, ये हो जाएगा राइट हैंड साइड। तो इसको सबसे पहले सॉल्व अगर करेंगे तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बताया था, एक सूत्र बताया था, तो सूत्र कुछ ऐसे था, tan इनवर्स यक्स प्लस में tan इनवर्स वाई। अगर tan इनवर्स यक्स हो प्लस में tan इनवर्स वाई हो तो इसके बराबर होता है tan इनवर्स होता है। ठीक, उसके बाद अब देखिए यहाँ पर आपको इसको याद नहीं करना है, मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, आप ऐसे समझ जाइएगा। ठीक, देखिए यहाँ पर सबसे पहले tan इनवर्स लिख दीजिए। ठीक, उसके बाद यहाँ पर जो यक्स है इस यक्स को यहाँ पर लिखिए, अगर यहाँ पर प्लस लिखा है तो इसको यहाँ पर प्लस लगाइए, अगर यहाँ पर माइनस होता तो यहाँ पर माइनस होता। ठीक, अब देखिए सबसे पहले यक्स लिखिए, उसके बाद जो चिन्ह लगा है चिन्ह लगाइए, उसके बाद यहाँ पर इसका गुणांक कितना है वाई है तो इसको लिख दीजिए। उसके बाद बटा लगाइए, बटा में सबसे पहले एक लिखिए, एक में से अब देखिए यहाँ पर अगर प्लस लिखा है तो ये इसका उल्टा होता है, अगर यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर माइनस होगा। ठीक, अगर यहाँ पर माइनस होता तो यहाँ पर प्लस होता। ठीक, तो इस तरह से आपको सूत्र याद रखना है। सबसे पहले यक्स प्लस में वाई, यक्स प्लस वाई बटा में एक लिखिए, उसके बाद माइनस लगा दीजिए, यहाँ प्लस है तो यहाँ पर माइनस होगा, उसके बाद इन दोनों को गुणा कर दीजिए, यानी ये हो जाएगा यक्स वाई। तो इस तरह से आपका ये सूत्र बन जाएगा। ठीक, और जितने भी सूत्र हैं त्रिकोणमिति फलन के, मैंने एक वीडियो में सबसे पहले आप लोगों को यही बताया था, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर यक्स के स्थान पर एक दिया हुआ है और यहाँ पर y के स्थान पर एक बटा दो दिया हुआ है। ठीक, इसको अभी सॉल्व न करिए, इसको आप इस साथ में उसी तरह लिखते जाइए। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके इन दोनों के स्थान पर ये सूत्र अगर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर ये इस तरह से बन जाएगा। ठीक, तो कैसे बन जाएगा, ये हो जाएगा tan इनवर्स, उसके बाद क्या हो जाएगा, देखिए यक्स के स्थान पर हमारा कितना था, एक है, तो एक लिखेंगे, प्लस में लिखेंगे, इसका गुणांक कितना एक बटा दो, ठीक, बटे में क्या होगा, एक लिखिए, माइनस करिए क्योंकि यहाँ पर प्लस है, उसके बाद एक लिखिए, गुणा में एक बटा दो कर दीजिए। ठीक, उसके बाद प्लस में क्या लिखा हुआ है, tan इनवर्स एक बटा थ्री, तो इसको लिख दीजिए tan इनवर्स एक बटा थ्री। ठीक, अब इसको सॉल्व करते चलिए इसको। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको अगर सॉल्व करेंगे, देखिए हर बराबर यहाँ पर इसके नीचे एक मान लीजिए, हर बराबर करिए, इसका सॉल्व करिए, तो यहाँ पर सबसे पहले टेन इनवर्स लिख दीजिए। उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पर दो एक अन्नम दो हो जाएगा, दो एक तीन, यानी दो एक अन्नम दो, दो एक तीन, तिर्यक गुणा करके इसको हर बराबर करेंगे, दो एक अन्नम दो एक तीन बटा दो एक अन्नम दो, ठीक, बटा में क्या हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा, देखिए एक अन्नम एक, यानी इसको अगर इधर गुणा करके हर बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक अन्नम दो, और यहाँ पर माइनस एक है तो दो में से अगर एक घटाएंगे तो कितना बचेगा एक, तो ये हो जाएगा एक बटा दो एक अन्नम दो, ठीक, तो इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए ये दो से ये दो कट जाएगा, ठीक, तो देखिए यहाँ पर ये दो से ये दो कट जाएगा, ठीक, यहाँ पर कितना बचेगा, सिर्फ तीन बचेगा, और प्लस में क्या लिखा हुआ है, प्लस में टेन इनवर्स एक बटा थ्री, इसको लिखते जाइए, ठीक। इसके बाद क्या हो जाएगा, अब इसके बाद यहाँ पर बचेगा टेन इनवर्स, यहाँ पर सिर्फ तीन बचा हुआ है, इसके नीचे एक, एक का कोई मतलब नहीं होता है, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा टेन इनवर्स एक बटा तीन। अब देखिए इन दोनों में फिर आपको यही सूत्र लगाना है, ठीक, इन दोनों में वही सूत्र आपको अब अप्लाई कर देना है, इसके बाद सीधा आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसके स्थान पर सीधा हो जाएगा टेन इनवर्स लिखिए, उसके बाद यहाँ पर तीन लिखा है तो यहाँ पर तीन लिखिए, यहाँ पर प्लस लिखा है तो यहाँ पर प्लस लिखिए, यहाँ पर एक बटा तीन लिखा तो एक बटा तीन लिखिए, बटे में क्या हो जाएगा, तो देखिए बटे में क्या हो जाएगा, तो बटे में हो जाएगा आपका एक में से तीन गुणे एक बटा तीन कर दीजिए, ठीक। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा टेन इनवर्स, उसके बाद तीन त्रिक का नौ, नौ एक दस, यानी हो जाएगा दस बटा में तीन हो जाएगा, ठीक। बटे में क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ये तीन से ये तीन कट जाएगा, ठीक, तो यहाँ पर कितना बचेगा एक, यहाँ पर एक, तो यानी एक में से एक घटाएंगे कितना हो जाएगा जीरो, ठीक। जीरो को अगर किसी भी संख्या से भाग करोगे तो कितना हो जाएगा, ठीक, तो वो हो जाता है इन्फिनेटिव, ठीक, और इन्फिनेटिव टेन नब्बे अंश का मान होता है, तो ये हो जाएगा, यानी इन्फिनेटिव के स्थान पर हम लिख सकते हैं टेन नब्बे। क्यों लिख सकते हैं, नब्बे को हम लिख सकते हैं पाई बाई टू। देखो इन्फिनेटिव के स्थान पर टेन नब्बे इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि टेन नब्बे का जो मान होता है वो इन्फिनिटी होता है, और नब्बे को हम देखिए नब्बे में को पाई में बदलेंगे तो पाई बटा एक सौ अस्सी गुणा करेंगे तो नौ दून अठारह, यानी पाई बाई टू, नब्बे को पाई बाई टू इसलिए लिखते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखिए टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये टेन इनवर्स है, ये टेन है, तो यहाँ से जब कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पर कितना बचेगा पाई बाई टू, और यही हमें प्रूव करना था, तो ये हो जाएगा प्रूव्ड that इति सिद्धम। चलिए अब इसी तरह से दूसरा सवाल देखते हैं।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
जी। यहाँ पर लिखा है सवाल नंबर चौंतीस, जो कि इस चैप्टर का आखिरी सवाल है। तो यहाँ पर लिखा है निम्न समीकरण को हल कीजिए। उसके बाद लिखा है यहाँ पर टेन इनवर्स यक्स प्लस एक प्लस में टेन इनवर्स यक्स माइनस में एक बराबर में क्या लिखा है, टेन इनवर्स आठ बटा इकतीस। इस बार आपको इसको सॉल्व करना है, ना कि आपको इसको सिद्ध करना है। कि अगर आपको सॉल्व करना है तो तीन यानी कि इस पक्ष को इस पक्ष को दोनों पक्ष को साथ ही लेकर चलना है, ठीक। अगर आपको सिद्ध करना होता है तो आपको इतना सॉल्व करोगे, यानी एक पक्ष को सॉल्व करोगे दूसरा पक्ष आपका आ जाएगा। तो इसको आपको सॉल्व करना है, ना कि आपको सिद्ध करना है। तो अब देखिए इस सवाल को कैसे सॉल्व करोगे। इस सवाल में भी इन दोनों में आपको वही सूत्र अप्लाई करना है जो आपने इसके पहले वाले सवाल में अप्लाई किया था, ठीक। कौन सा सूत्र था मैं आपको फिर से लिखकर बता देता हूँ। यहाँ पर टेन इनवर्स यक्स प्लस में टेन इनवर्स वाई था, ठीक। कितना हो गया था, टेन इनवर्स हो गया। अब देखिए यहाँ पर यक्स, तो यहाँ पर यक्स लिखिए, प्लस में वाई लिखा है तो यहाँ पर वाई लिखिए, बटे में क्या हो जाएगा, एक में से अगर यहाँ पर प्लस तो यहाँ पर माइनस यक्स वाई हो जाएगा, ठीक। इन दोनों का फिर गुणा हो जाएगा, ये आपका सूत्र बन जाएगा। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसके स्थान पर हम क्या लिखेंगे, इस तरह से लिखेंगे, ठीक। तो सबसे पहले आपको टेन इनवर्स लिखना है, उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऐसे लगा दीजिए ब्रैकेट, उसके बाद यहाँ पर यक्स के स्थान पर आपका यक्स प्लस एक है तो यहाँ पर यक्स प्लस में एक हो जाएगा। यहाँ पर बीच में प्लस लिखा है तो प्लस लिखेंगे, उसके बाद इसका गुणांक कितना है, यक्स माइनस एक, ठीक। बटा में क्या हो जाएगा, एक में से यहाँ पर देखिए माइ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, उसके बाद क्या है, यक्स प्लस एक गुणे में यक्स माइनस में एक, ठीक। बराबर में क्या लिखा है, टेन इनवर्स आठ बटा इकतीस। देखिए इसमें आपको सिद्ध नहीं करना था, इसमें आपको इसको सॉल्व करना था, इसको हल करना था, इसलिए आप दोनों पक्ष को साथ ही लेकर चलिए, ठीक। इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, और यहाँ पर एक में से एक घट जाएगा तो यहाँ पर एक एक दो यक्स हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स, ये हो जाएगा टू यक्स बटे में क्या हो जाएगा वन माइनस, देखिए ये हो जाएगा ए प्लस में बी, ये हो जाएगा ए माइनस बी, तो ये सूत्र बन जाएगा। देखिए जब अगर देखिए जब अगर A square minus B square हो तो इसके स्थान पर सूत्र क्या होता है, ए प्लस में बी, उसके बाद होता है ए माइनस में बी। अगर इस तरह से लिखा हो तो हम क्या लिख सकते हैं, इस तरह से लिख सकते हैं। तो इसी तरह से तो आपका सवाल लिखा है यक्स प्लस में वन, उसके बाद दूसरे ब्रैकेट में यक्स माइनस वन। देखिए ए के स्थान पर ये हो गया, बी के स्थान पर ये हो गया, तो एक बार जुड़ा है एक बार घटा है, तो ये क्या बन जाएगा, तो ये इस रूप में बन जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, पहले का वर्ग माइनस दूसरे का वर्ग, ठीक।
तो यानी यहाँ पर जो है इसके स्थान पर हो जाएगा यक्स स्क्वायर माइनस में वन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद ब्रैकेट यहाँ पर लगा है, ठीक। उसके बाद इसी तरह से लगा दीजिए, बराबर में लिख दीजिए टेन इनवर्स आठ बटा इकतीस। देखिए ये टेन, ये टेन इनवर्स, इधर भी टेन इनवर्स, तो ये टेन इनवर्स से ये टेन इनवर्स कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा टू एक्स बटे में ये हो जाएगा वन। जब ब्रैकेट खोलेंगे माइनस से तो सब जितने चिन्ह अंदर वाले हैं इसके सब बदल जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, माइनस में ये यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा, एक हो जाएगा, बराबर में क्या हो जाएगा आठ बटा इकतीस, क्योंकि टेन इनवर्स टेन इनवर्स कट चुका है, ठीक। उसके बाद एक एक ये दो हो जाएगा, तिर्यक गुणा करेंगे तो इकतीस दून कितना हो जाएगा बासठ यक्स बराबर एक एक दो हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा दो माइनस में यक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। इसको इधर गुणा करेंगे तो देखिए आठ दून कितना हो जाएगा सोलह माइनस में आठ वाई हो जाएगा, ठीक। इसको आप गुणा कर लीजिए, ठीक। उसके बाद अब देखिए इन दोनों को इधर ले आइए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा प्लस में आठ यक्स स्क्वायर, तो उसके बाद प्लस में क्या कितना लिखा है बासठ यक्स लिखा है, इसको इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस के सोलह बराबर में जीरो हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पर इसको इसमें से दो कामा ले लीजिए, दो कामा ले लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा चार यक्स स्क्वायर प्लस में इकतीस यक्स माइनस में आठ बराबर में जीरो, ठीक। अब देखिए दो यहाँ पर गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, तो ये दो हो जाएगा जीरो, ठीक। तो कुल मिलाकर यहाँ पर बचेगा चार यक्स स्क्वायर प्लस में इकतीस यक्स माइनस में आठ। अब देखिए इसका गुणनखंड कर दीजिए तो कैसे होगा, इसको इससे गुणा कर दीजिए तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आठ सौ बत्तीस। अब बत्तीस के दो ऐसे फैक्टर करिए कि घटा दें तो इकतीस आ जाए, अगर उन्हीं संख्याओं को गुणा कर दे तो बत्तीस आ जाए। तो देखिए अगर हम बत्तीस में से एक घटा देंगे तो कितना हो जाएगा इकतीस हो जाएगा, ठीक। अगर उन्हीं दोनों संख्याओं को देखिए बत्तीस में से एक घटाओगे इकतीस हो जाएगा, अगर बत्तीस गुणे एक करोगे तो बत्तीस हो जाएगा। यानी हमें क्या करना था यहाँ पर, घटाने पर कितना आना चाहिए इकतीस और गुणा करने पर बत्तीस। तो देखिए घटाने पर इकतीस आ गया, गुणा करने पर बत्तीस आ गया, तो ये आपका हो जाएगा सही, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका इसको आप गुणनखंड कर लीजिएगा, ठीक। मैं आपको डायरेक्ट करके बता देता हूँ। तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा यक्स बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए बत्तीस, ठीक। यहाँ पर ये प्लस में है तो यह हो जाएगा इधर माइनस में हो जाएगा बत्तीस बटा चार, उसके बाद हो जाएगा यक्स बराबर यहाँ पर कितना था माइन, यहाँ पर हो जाएगा प्लस का एक बटा चार, ठीक। तो देखिए आप इसको मैंने आपको डायरेक्ट करके बता दिया है, आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। उसके बाद इसको आप, ये गुणनखंड का है, इसको आप सॉल्व कर लोगे, ठीक। तो इसको अगर काटेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आठ, तो यानी आपका आंसर जो हो जाएगा एक बटा चार एक हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा माइनस का आठ, तो ये दोनों आंसर हो जाएंगे।
ये सिंपल सा गुणनखंड है, आपने क्लास दस में किया होगा, तो इसको मुझे बताने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। इस चैप्टर के जितने भी सवाल हैं सब सवाल खत्म हो गए हैं, यानी ये चैप्टर पूरी तरह से फिनिश हो गया। See you again in next video.